हलो दोस्त मैं भारत के इंटरेस्टिंग फैक्ट एवाट इंडिया के बारे में बताने जा रहा हूं भारत एक ऐसा देश है जहां विविन धर्मेजाती संस्कृति और संपर्दाई के लोग एक साथ मिलजूल कर रहते हैं भारत में हर दिन कुछ ना कुछ नया सुनने को मिलत है ऐसे में आज हम आपको भारत से जोड़ी कुछ तत्वियों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए नई दिली भारत के हर रोज आपकुछ ना कुछ नया जरूर पढ़ते होंगे क्या आपको पता है कि भारत दुनिया के सबसे बड़ा लोक्त दिवस मनाया जाता है इसी दिन दाश्टेपती अब्दुलकलाम ने सेडन सेडन लैंड का दोरा किया था नमबर टू इंडिया इंडिया नाम की उत्पती इंडियूस नमक नदी से हुई है जो की इंडियूस वेली की घाटिया में बहती है भारत की सेना अमरीका और चीन के बाद तिसरे नमबर में आता है भारत के पास भी स्वी की तिसरा सबसे बड़ा सेना है भारत देश दुनिया में सबसे बड़े आकार वाले देश की लिष्ट में साथवे नमबर में आता है 5. भारत के कुम मेले का जमावला एतना बड़ा होता है कि इसे अंतरिक छे भी देखा जा सकता है 6. हिंदी के बाद सबसे ज़्यादा यहाँ अंग्रेजी बोली जाती है 6. भारत का पहला रौकेट सेकल और उब गरहा को बैलगाली पर लाया गया था नमबर एट भारत के केरल में दुनिया की सबसे बड़े डाक विवस्ता है नमबर नेन भारत देश की पवित्र नगरी वारा नसी दुनिया की सबसे पुरानी नगरी है नमबर दस सतरंज खेल की खोज भारत में हुई थी नमबर 11, दुनिया का साथवा जूबा भी भारत में ही है जिसे ताजमहल कहा जाता, आगरा के ताजमहल को मुगल सासक ने अपनी बेगम मुम्ताज की याद में बनवाया था नमबर 12, भार दुनिया तक योग पहुचाया, योग 5,000 वर्स से भी ज्यादा पुराना है नमबर 13, दुनिया का सबसे बड़ा रोड नेटवर्क भारत के पास है, जो तक्रिवन 1.9 मिल को एक साथ आपस में जोड़ता है नमबर 14, भारत का मेगाला राज योग दुनिया का सबसे ज़्यादा बारिच वाला राजी है नमबर 15, भारत का इस्थान सूपर कंप्यूटर बनाने में तीसरी नमबर पर है नमबर 16, सन 1986 तक भारत अकेला ऐसा देश माना जाता है, जहां आधिक आधिक रूप से हीरा पाया जाता था नमबर 17, के FC जैसा बड़े बरांड ने भारत के लिए अलग साकाहरी मेन्यों लागू किया था नमबर 18, भारत में ही दुनिया का सबसे उचा किरगेट स्टीडियम है, यह माचल परदेश में है, जो की समंद्र जेटर से 24,000 मेटर उपर बना है नमबर 11, भारत देश दुनिया में फिल्मों का सबसे बड़ा उत्पादक है नमबर 20 जीरो नमबर का अभिश्कार भी भारत में हुआ है यह भी पढ़े तो दोस्तों यह वीडियो आप लोगों कईसा लगा दोस्तों अगर अच्छा लगा तो आप लोगों लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना ने भुलिएगा दोस्तों और यह वीडियो को जादे से